नमस्कार दोस्तो वेलकम बैक टू माई चैनल इस वीडियो में हम जीव विज्ञान की 30 अती मैतुपुर्ण क्विशन देखेंगे जो की जितने भी कम्पिटीशन अग्जाम है उनके लिए बहुत ही मैतुपुर्ण है तो आप मेरे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्य हर्दे को तो इसका सही आंसर हो जाएगा option D यानकी हर्दे को हर्दे की चारो और एक दोरी जिल्ली पाये जाती है जिसे पेरिकार्डियम या हर्द्या औरन कहा जाता है हर्द्या औरन या पेरिकार्डियम में पेरिकार्डियल फ्लूड पाया जाता है जो हर्दे को बाहरी आगातों से सुरक्ष्या परदान करता है तो फेस्ट क्यूशन का सही आंसर हो जाएगा option D, यानि की हर्दी जिसके चार और पेरी कार्डियम नामक दोरी जिल्ली पाई जाती है next question है ammonia का यूरिया में परिवर्तन होता है option A, अगनाशे में B, यकरत में C, वरक्मी D, अमासे में तो इसका सही आंसर हो जाएगा option B, यकरत यानि की लीवर में अमोनिया का यूरिया में परिवर्तन होता है यकरत के दोरा पितरस का सरावन किया जाता है जो पितासे में एक्तरित होता है और भोजन में यानि की भोजन के अमली अमाद्यम को छारी अमाद्यम में बदलने का कारिये करता है यानि की पाचन में साहेता करता है next question है रक्त के पलाजमा में जल होता है option A, 90% B, 60% C, 99% D, 50% तो इसका सही आंसर हो जाएगा option A, यानि की 90% रक्त के पलाजमा में जल हो 90% होता है जबकि पलाजमा होती है वो लगबग 55% के लगबग होती यानि की 55% के लगबग होती जिसमें 90% जल होता है next question है हमारे हर्दे में कितने कोष्ट होते हैं option A, 2 B, 3 C, 4 D, 1 तो इसका सही आंसर हो जाएगा option C, यानि की 4 इसमें 2 आलिंद होते हैं 2 निले होते हैं तो टोटल कुल मिलाकर के हमारे हर्दे में 4 कोष्टक होते हैं next question William Harvey ने किस की खोज की थी या किस की खोज के लिए परशिद है option A, सौशन B, स्पंदन C, पाचन D, रक्त परिशंचर्ण तंतर तो इसका सही आंसर हो जाएगा option D, यानि की William Harvey रक्त परिशंचर्ण तंतर के लिए परशिद है next question है अनोक्सी सौशन में अंतिम उत्पाद होता है option A, स्टार्च B, पाइरवी कमल C, शरकरा D, इथाईल एलकोल तो इसका सही आंसर हो जाएगा इथाईल एलकोल next question है अंगूर पिचक जाता है option A, आसूत जल में B, नमक के घोल में C, सक्कर के घोल में D, अरंडी के घोल में तो इसका सही आंसर हो जाएगा option C यानि की सक्कर के घोल में अंगूर पिचक जाते हैं नेक्स्ट क्यूशन, पोदों में सवसन किरिया होती है, उप्षन A केवल रात में, B केवल दिन में, C दिन वर रात दोनों, D केवल प्राते काल में, तो उप्षन C इसका सई आंसर हो जाएगा, यानिकि दिन वर रात दोनों में ही सवसन की किरिया होती है, नेक्स्ट क्विशन जल को पोदो के विभिन बागों में पहुँचाता है उप्शन A. एदा, B. मर्दू तक, C. जायलम, D. फ्लोईम तो इसका सही आंसर हो जाएगा उप्शन C यानि कि जायलम है जो पोदो के विभिन बागों तक जल को पहुचाने का कारिय करता है जायलम यानि कि जो जल को जडों से गहन करता है और जल की जो अलग-लग बाग हैं वहां तक पहुचाने का कारिय करता है नेक्स्ट क्विशन आता है फिर फेपडे में ऐसुद रख्त आता है उप्षन A. बाइन निले से B. दाइने निले से C. दाइने आलिंद से D. बाइन आलिंद से तो इसका सही आंसर हो जाएगा उप्षन B. यनकी दाइने निले से फेपडों में ऐसुद रख्त आता है नेक्स्ट क्विशन है वर्को का कारिय है तो इसका सई आंसर होजएगा उप्शन C यानी कि उत्सरजन वर्को का कारिय होता है एक कोशिके जीवों में उत्सरजन की पर्मुख विधी है उप्शन A प्राशरण, B विश्रण, C एव्शोषण, D रशारोहण तो इसका सही आंसर हो जाएगा option B, यानिकी विश्रण अगला question है, हमारी सांस से निकलने वाली वायू में CO2 की मात्रा होती है, option A, 0.03%, B, 2%, C, 4%, D, 1% तो सही आंसर हो जाएगा option C, यानिकी 4%, next question, निमन में से कौन पूरे सरीर को रक्त की आपूर्ती हरदेशे करता है, option A, माशपेशिया, B, धमनिया, C, तंत्रिकाई, D, सीराई तो इसका सही आंसर हो जाएगा option B, यानिकी धमनिया, जो पूरे सरीर में रक्त की आपूर्ती करता है, हरदे से रक्त को लेकर के पूरे सरीर में पहुचाती है, धमनिया अगला question है, मानो के परमुक उत्सरजी अंग है, option A, हरदे, B, वरक, C, छोटियान, D, अगना से तो इसका सही आंसर हो जाएगा option B, वरक, यानिकी किडनी, जो कि मनुशे का परमुक उत्सरजी अंग होता है, नेक्स्ट है, ATP है, option A, एक एंजाइम जो ओक्षीकरन किरिया करता है, B, एक हार्मोन, C, एक प्रोटिन, D, एक अनू जिसमें उच उर्जा युक्त फोस्पेट बंद होते हैं, तो option D, इसका सही आंसर हो जाएगा, एक अनू जिसमें उच उर्जा युक्त फोस्पेट बंद होते हैं, वोर ATP की फुल पोरम होती है, एडिनोसिन ट्राइब फोस्पेट, नेक्स्ट क्यूशन आता है फिर, 17 नंबर का क्यूशन किस किरिया में कार्बन डाइ एकसाइड निकलती है, option A, सौशन, B, परकास अन्शलेशन, C, वोश पोस्पोत सर्जन, D, किणवन तो इसका सही आंसर हो जाएगा option A, सौशन जिसमें की कारबंडाय ओक्साइड निकलती है, इसमें oxygen की आउसेक्ता होती है, और उत्पाद की रूप में कारबंडाय ओक्साइड निकलती है, साथ में जल की मात्रा भी निर्मुक्त होती है, next question है, निमनलिकित किरियाओं में से किसमें oxygen निकलती है, option A, परकास संचलेशन, B, ओक्षीशावशन, C, अनोक्षीशावशन, D, उत्षरजन, तो सही आंसर हो जाएगा option A, यनकि परकास संचलेशन की किरिया में oxygen मुक्त होती है, जबकि परकास संचलेशन में CO2 जगैस है, वो उप्योग में ली जाती है, next question है, होसी की किरियाओं में सामाने तुरंत उप्योगी उर्जा युक्त पदार्थ हैं, option A, DNA, B, RNA, C, ATP, D, N, A, D, तो सही आंसर हो जाएगा option C, यनकि ATP, नेक्स्ट क्यूशन तन्य में फ्लोईम का कारिय है, option A, जडो तक भोज्जे पदार्थों को पहुँचाना, B, खनीज लवन वजल को पतियों तक पहुँचाना, C, भोजन को पोदो के विभिन बागों में पहुँचाना, D, भोज्जे पदार्थों को केवल बीजों तक पहुचाना, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option C, यनकि भोजन को पोदो के विभिन बागों तक पहुचाने का कारिय है, वो तन्य में फ्लोईम के द्वारा किया जाता है, यनकि फ्लोईम से food, तो फ्लोईम के द्वारा भोजन का प्रिवयन होता है, वह परकिरिया जिसके द्वारा अत्रिक्त जल वास्प के रूप में निकलता है, कहलाती है, option A, सवशन, B, परकास अंसलेशन, C, बिंदू शरवन, और D, वास्पोत सर्जन, तो इसका सई आंसर हो जाएगा, वास्पोत सर्जन या ट्रांस्पिरेशन, next question है, protein पाचक एंजाइम है, option A, amylage, B, tylin, C, maltage, D, pepsin, तो इसका सई आंसर हो जाएगा, option D, यानिकि pepsin, next question, यूरिया का संसलेशन होता है, option A, वरक्त मी, B, रक्त मी, C, एक्रत मी, D, अगनासे मी, तो इसका सई आंसर हो जाएगा, option C, यानिकि एक्रत में, यूरिया का संसलेशन होता है, next question, मचलिया सवशन करती है, A, गलफडे द्वारा, B, फेफडे द्वारा, C, बुक कलोम द्वारा, D, तवचा द्वारा, तो सई आंसर हो जाएगा, option A, गलफडे द्वारा, या गिल्स द्वारा, मचलिया सवशन करती है, next question, सवशन किरिया से, मानो सरीर में होता है, option A, वर्दी, B, गुलकोज का उक्षिकरण, C, विशानो का निर्मान, D, गुलकोज का निर्मान, तो इसका सई आंसर हो जाएगा, option B, यानिकी सवशन की करिया, द्वारा, गुलकोज का उक्षिकरण होता है, next question, बिजान्ड में प्रवेश के समय, प्राग नलिका में केंद्रकों की संख्या होती है, option A, 1, B, 2, C, 3, D, 4, तो सई आंसर हो जाएगा, option C, यानिकी 3, next question है, जब एक नर युगमक अंड कोशिका से सयुक्त होता है, तो बनता है, option A, बुरून पोस्ट, B, बुरून, C, बिजान्ड, D, फल्विती, तो सई आंसर हो जाएगा, option B, यानिकी बुरून का निर्मान होता है, next question, भुज्य पदार्तों का सैवन करने वाला उत्तक है, option A, फलोएम, B, जायलम, C, मर्दू तक, D, स्थूल कोणों तक, और ये question हमने पहले भी देख लिया, तो सई आंसर हो जाएगा, option A, यानिकी फलोएम, next question है, निम लिखित में से कौन सा जन्तू दिवी लिंगी है, option A, मेंडक, B, केंचवा, C, एसकेरिस, D, तिल्चटा, तो सई आंसर हो जाएगा, option B, यानिकी केंचवा, जो एनिलीडा संका सदस्य है, जो की दिवी लिंगी होता है, next question, जिवानू वर्दी के लिए, निम लिखित में से कौन सा सर्मर्दन माद्यम परियोग में किया जाता है, option A, आयोडिन, B, एगार-एगार, C, सरकरा, D, अलकोल, तो इसका सई आंसर हो जाएगा, option B, यानि कि एगार-एगार, जिसमें जिवानों को समर्दित किया जाता है, तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है, ये comment जरूर कीजिए, अगर अच्छा लगा है, तो like कीजिए, share कीजिए, और मेरे चैनल को subscribe कीजिए, और अभी तक आपने बेल आइकन पर जरूर प्रेस नहीं किया है, तो जरूर प्रेस कीजिए, ताकि आने वाले वीडियो के notification आपको प्राप्त होते रहे, धन्यवाद,